जय माँ ललितांबिका, जय गुरुदेव। मैं अपने गुरुजनों के चरणों में प्रणाम करती हूँ और आपके हृदय में बैठी माँ lalita को प्रणाम करती हूँ और आशीर्वाद मांगती हूँ कि ललिता त्रिशति के ये जो 300 नाम हैं, उनके नामों के भावार्थ को मैं सरल शब्दों में आप लोगों तक पहुँचा पाऊँ। देवी ही करने वाली है, देवी ही बोलने वाली है, देवी ही समझाने वाली है, देवी ही सुनने वाली है। हमारे अंदर तो इतना भाव है नहीं, फिर भी प्रयास करते हैं। देवी इस प्रयास को, इस वाणी की सेवा को स्वीकार करें। इस भाव से आगे के जो श्लोक हैं उनका श्रवण करेंगे। अब तक हमने जो ललिता त्रिशति स्तोत्र के नौवें श्लोक को पढ़ा था, नौवें श्लोक का जो आधा श्लोक है वहाँ पर आकर के जो द्वितीय अक्षर था पंचदशाक्षरी का ए, वहाँ पर आकर के वो समाप्त होता है। और उसी नौवें श्लोक में ईकार रूपा से जो शुरू होता है वो तृतीय अक्षर, तृतीय अक्षर पंचदशाक्षरी का ई, उसके नामों के ये सारे अर्थ हैं। और ये श्लोक नंबर तेरह के आधे में जाकर के समाप्त होता है। तो श्लोक नौ से तेरह में ई जो तृतीय अक्षर पंचदशाक्षरी का है उसके नामों का विस्तार पूर्वक यहाँ पर वर्णन हुआ है। सिंधूरारुण विग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरत् तारानायकशेखरां स्मितमुखीं आपीनवक्षोरुहां पाणिभ्यमलिपूर्णरत्नचषकं रक्तोत्पलं बिभ्रतीं सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत् पराम अंबिकाम्। अब नाम शुरू होते हैं नौवे में। हालांकि मैं नौवां श्लोक पूरा पढ़ूंगी, उसमें एक का भी नाम है, लेकिन दूसरे लाइन से उसका दूसरा नाम शुरू होता है। लेकिन नौवां श्लोक है, एक वीरादि संसेव्या चैक प्रभा प्राभवशालिनी ईकार रूपा चेषित्री चेप्सितार्थ प्रदायिनी। हमने पहले लाइन का अर्थ समझ लिया था पहले ही वीडियो में, इसके पहले वाले जो वीडियो में एक वीरा के एक वीरा इत्यादि जो देवियां हैं उनके द्वारा जो संसेव्य हैं और जिनका प्रभाव सब सर्वत्र है, ऐसी जो देवी हैं इनको हम नमस्कार करते हैं। अब ई से नाम शुरू होता है, तो पहला ही नाम है ईकार रूपा। देखो पहले ककार रूपा था, फिर एकार रूपा था, आज ईकार रूपा। ई से आने वाले जितने भी तुमको मन में आकार आते हो ना, सब में वही देवी है। जैसे ई से आ गया ईख, है ना, अम्मा के हाथ में ईख रहती है कि नहीं रहती, गन्ना रहता है। तो मन रूपी गन्ने को जिसने पकड़ के रखा है, ऐसी माँ। ई से आ गई ईश्वरी, ऐसी माँ। तो ई से जो कुछ भी तुम्हें दिखता हो आकार, वो सारी माँ ही है। अब कोई पूछे बार बार ऐसे क्यों बोल रहे हैं? भैया पंचदशाक्षरी के मंत्र ऐसे दिए गए हैं, उनके मन, उस पंचदशाक्षरी मंत्र का भी बहुत गूढ़ अर्थ है, लेकिन उसी गूढ़ अर्थ को मुझे त्रिशती इसलिए अच्छी लगती है, उतने गूढ़ अर्थ को कि पढ़ने से आदमी कंफ्यूज हो जाए कि लिखा क्या है, लेकिन यदि कोई समझना चाहे तो केवल त्रिशती समझ लेना, तो उसको सारे उन शब्द, उन मंत्रों में वो जो दिए गए उनका अर्थ समझ गया। ई कार रूपा से शुरू करेंगे और अब ई कार रूपा से लेकर के जाकर के तेरहवें श्लोक में ई का अर्थ समझा देंगे। अब लोग ढूंढ रहे हैं कितने दिनों से, कैसा है पंचदशाक्षरी का अर्थ बताओ, अरे ये अर्थ है, त्रिशती पढ़ना शुरू करो, अर्थ समझ गया। तो ई कार रूपा, जो भी ईकार रूप है उसको नमस्कार है। ई से दूसरा नाम दिया च ईशित्री, ई से ईशित्री, तो ईशित्री को नमस्कार है। ईशित्री यानी ईश यानी देवी, ठीक है ना, इष्ट, और ईशित्री मतलब जो हमको त्रायते, जो हमारा रक्षा करती है, तो उसको कहते हैं ईशित्री। देवी का नाम है lalitha sahasranama में ईश्वरी, ईश्वरीय नमः। तो ई से ईशित्री, तो ईशित्री को नमस्कार है, जो हमारी हमें, जो हमको, जो हमारे त्राण करती है, जो हमारी रक्षा करती है, उनको नमस्कार है। अब दूसरा नाम देखो, ई से इप्सितार्थ पदायिनी। इप्सितार्थ जो जो हमारी मन की इच्छाएं हैं उसको जो पूरा कर देती है उसको कहते हैं इप्सितार्थ पदायिनी। ईकार रूपा ई से ईशित्री, ई से इप्सितार्थ प्रदायिनी, तो ऐसी जो देवी है उनको नमस्कार है। lalitha sahasranama पढ़ते हैं तो उनका नाम आता है कामदायिनी, कामना पूर्ण करने वाली। कामदुख यानी कि कामधेनु, जो सब इच्छा पूरी कर दे। देखो सकाम इच्छाएं हैं वो तो पूरी कर ही देती है, वो तो उसके लिए बस ऐसी बाएं हाथ का खेल है। लेकिन सबसे बड़ी जो इच्छा होती है माँ के, माँ का प्रेम मिल जाए, माँ के चरणों में भक्ति मिल जाए, वो भी इच्छा वो हमको दे देती है। तो ऐसी जो देवी है जो हर प्रकार की इच्छा पूरी करने वाली है, जो कल्याणी है, जो कल्पलता है, ऐसी जो देवी, उनको हम नमस्कार करते हैं। आह, चेप्सितार्थ प्रदायिनी। अब दूसरा अर्थ ई से, ई ईदृग ईदृगित, ये है श्लोक नंबर दस। ईदृगित्य विनिर्देश्या चेश्वरत्व विधायिनी ईशानादि ब्रह्ममयी चेषित्वाद्वष्ट सिद्धिदा। ईदृगित्य विनिर्देश्या कहते हैं कि जिसको ये है, ऐसा है, ये जो हमने पहले भी हमने ब्रह्म स्वरूप समझा था पहले की वीडियो में, ए में भी आया था, ए आ, कि ये है वो है, ऐसे ऐसे कह करके जिसको हम बताना चाहें, वेद बताना चाह रहे हैं, श्रुतियाँ बताना चाह रहे हैं, लेकिन उनको बता नहीं पाते हैं। तो जो ईदृक मतलब ये जो दिखाई दे रहा है इस प्रकार से, इस ईदृक का अर्थ होता है इस प्रकार से कि हम कोई चीज़ बताएं कि देवी का स्वरूप क्या है, अरे वो जल है ना वो उस प्रकार से, अरे देवी का स्वरूप क्या है, अरे वो अग्नि है ना उस प्रकार से। तुमको जो दिख रहा है ना ये तो है ही, लेकिन इसके जो नहीं दिख रहा है ना वो भी इस प्रकार से। तो इस प्रकार से, उस प्रकार से, हर प्रकार से इनको समझाने का प्रयास किया जाता है, लेकिन इनको हम समझा नहीं पाते। ललिता सहस्त्रनाम में कहते हैं अचिंत्य रूपा, कौन से नामों से इनको बुलाया जाए? हजार नाम कम पड़ रहे हैं, त्रिशती कम पड़ रही है, करोड़ों करोड़ों नाम जिनके हैं, जो अप्रमेय है, कितने प्रमाण दिए जाए उनके लिए, कोई प्रमाण नहीं है। जो अमेय है, कैसे नापा जाए इनको, कहां से कहां तक है देवी, इस जमीन से आसमां तक देवी देवी है ना, और उसके परे वही तो है। तो जो अमेय है, जो अप्रमेय है, जिसका प्रमाण नहीं दे सकते, जिसको नाप नहीं सकते, जो अचिंत्य रूपा है, उसको कहा ई से ईदृगित्य विनिर्देश्या, ईदृगित्य विनिर्देश्या च ईश्वरत्व विधायिनी, जो ईश्वरत्व की विधायिनी है उनको नमस्कार करते हैं, जो ईश्वरत्व देती है। देवी के जो भक्त होते हैं ना, उनको बहुत पावर देती है, बहुत शक्तिशाली बनाती है। ऐसी जो देवी है उनको नमस्कार है। अब ईशानादि ब्रह्ममयी, ईशानादि जो है वो देवी के ही रूप है। भगवान शिव अपने पांच रूपों में आते हैं, तो ईशानादि जो रूप है वो सब देवी की वजह से। भगवान शिव शिव नहीं है यदि देवी की शक्ति नहीं है। शिव में से ई निकाल दिया जाए, इकार रूपा, इकार रूपा याद रखना, नाम क्या है आज, इकार रूपा। तो शिव को कैसे लिखते हैं, श ई की मात्रा व, अब वो ई निकाल दो, ई की मात्रा क्या रह गया, श ई व में से ई की मात्रा निकाल दी, बच गया श व। तो शिव में से ई निकाल दिया, इकार रूपा हमारी देवी को ही निकाल दिया, तो क्या रह जाएगा, शव। अब शिव जी पांच पांच मुंह से हमको आमनाएं दे रहे हैं, पंचवक्त्र पंचानन, पांच मुंह है ना उनका, पांच पुरुष मुख का नाम है तत्पुरुष।
सद सद्योजात, अघोर, वामदेव, ईशान, ये शिव के पांच रूप हैं जिनसे उन्होंने हमको पूरे तंत्र शास्त्र दिए। लेकिन ये पांचों रूप तंत्र शास्त्र दे कैसे रहे हैं? वो ज्ञान शक्ति, वो क्रिया शक्ति, वो इच्छा शक्ति, वो कौन है? देवी। तो ऐस तो यहाँ पर कहते हैं ईशान आदि ब्रह्ममयी। अगर ई निकाल दिया तो कुछ नहीं है, अगर वो है, देवी है, तो भगवान के ये रूप और देवी हमारी ब्रह्ममयी। चेषितात्वा अध्यष्ट सिद्धिदा सिद्धिदा अब च ईशित्व आदि अष्ट सिद्धिदा। जो ईशित्व, वशित्व, प्रकाम्य, भुक्ति, मुक्ति इत्यादि जो शक्तियां हैं जो उनको देती है अष्ट सिद्धि, अणिमा, महिमा, लघिमा इत्यादि जो शक्तियां हैं, जब हम sriyantra की पूजा करते हैं, खड़गमाला की वीडियो की सीरीज़ में मैंने आप लोगों को समझाया है, अगर आपने देखा होगा, नहीं देखा होगा तो देख लीजिए। तो उनमें जो जो sriyantra जो होता है, sriyantra के जो बाहरी जो भूपुर है उसमें ही सारी शक्तियां हैं, वहाँ से शक्तियां शुरू होती हैं, अणिमा इत्यादि। वो तो वो तो द्वार पे बैठी हैं sriyantra के। तो देवी की पूजा करने वाले को ये शक्तियां तो ऐसे ही आ जाती हैं, सिद्धियां। लेकिन देवी का भक्त ऐसा होता है उसको पड़ी नहीं है सिद्धियों से। हम सिद्धियां पीछे हाथ जोड़े चलती हैं, लेकिन देवी का भक्त तो उनको उसको तो केवल देवी से ही मतलब है, देवी के चरणों से मतलब है, सिद्धियां तो उसके आजू बाजू ऐसी घूमती है। तो कह रहे हैं च ईशित्व आदि अष्ट सिद्धिदा, जो ईशित्व आदि अष्ट सिद्धियों को जो प्रदान करती हैं, ऐसी जो देवी हैं उनको नमस्कार है। और अब ग्यारहवा श्लोक, इक्षित्रीक्षण श्रेष्ठांड कोटिरीश्वर वल्लभा ईडिता चेश्वरार्धांग शरीरेशाधिदेवता। इक्षित्री, ई से इक्षित्री मतलब जो सबको देखती हैं अपने नेत्रों से, उनको कहते हैं इक्षित्री। माँ है ना ये, माँ नहीं देखेगी तो कौन देखेगा? हम भूल जाते हैं उनको, लेकिन उनकी नज़र हमसे हटती नहीं है। तो माँ से हमेशा ऐसे ही प्रार्थना करो कि हे माँ, आप इक्षित्री हैं, हमको भी ऐसे ही बना दो। माँ को जब हम प्रार्थना करते हैं ना, रामकृष्ण परमहंस बोलते थे कि माँ खूब खिलौने देती है, अभी सिद्धि दे देगी ना, अष्ट सिद्धि। और लोगों को कई बार माँ के पास इसीलिए जाते हैं लोग सिद्धियों के लिए। कितनी गलत बात है, आप सिद्धियों के लिए जाते हो, ये सिद्धियाँ आपको डुबाती हैं, कुछ नहीं मिलता सिद्धियों से, और आप माँ से दूर हो जाते हो। माँ तो एक चित्री देख ही रही है हमको, लेकिन आप माँ को भूल जाते हो। तो माँ से ऐसी प्रार्थना करो कि माँ ये सिद्धियाँ हमको नहीं चाहिए, एक आपके चरण कमलों के अतिरिक्त हमें कुछ नहीं चाहिए। हे इक्षित्री, आपका हमारे ऊपर ध्यान है ना, आप सच में त्राही माम, हम आपके चरणों में हैं, हम आपको भूल रहे हैं, लेकिन कुछ भी करो, कैसे भी करो, हमें ना आपके खिलौने चाहिए, ना आपकी सिद्धियां चाहिए, ना अब हमें कोई भुक्ति चाहिए, ना हमें मुक्ति चाहिए। क्या चाहिए मेरे बच्चे? माँ बस आप आप आप। छोटा बच्चा होता है ना, रोता है बहुत, तो माँ उसको खिलौने दे, दे, दे देती है, तो बच्चा भूल जाता है। लेकिन थोड़ी देर के बाद जब बच्चा रोने लगता है ना जोर जोर से, आ नहीं मम्मी खिलौना नहीं चाहिए, फेंक देगा, टीवी दिखा रहे नहीं चाहिए, बस मम्मा चाहिए, बस मम्मा चाहिए। तो पहले तो बच्चा रो रहा है, मम्मा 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 मम्मा, सब फेंक दे रहा है, मम्मा कहते हैं कुछ नहीं चाहिए। और जब मम्मा आ जाती है तो गोदी में ले लेते बच्चे को, ओ मेरा बच्चा, ओ मेरा बच्चा, ओ मेरा बच्चा, ऐसे हो जाए। तो हे माँ, आप क्षत्रिय हो, अपने नज़रों से हमको कभी मत दूर करना। हम तो हम हम तो पुराने भुलक्कड़ हैं, आपको भी भूल जाते हैं, संसार में खो जाते हैं, लेकिन माँ ऐसी कृपा रखना कि आपके नेत्र हमसे कभी दूर ना हो, ना हम आपको देखें और आप हमको देखते रहें, ऐसी कृपा बनाए रखना। इसके पहले जो दिया था ना अष्टसिद्धिदा, लेकिन अष्टसिद्धिदा से वो तो देने वाली है, लेकिन आपका ध्यान उस पर ना हो, हमें केवल माँ के नेत्रों के ऊपर ध्यान हो। इक्षित रीक्षण शिष्टांड कोटीश्वर वल्लभा शिष्टांड की ये जो सृष्टि ईक्षण ईक्षण शिष्टांड, इसका अर्थ है कि माँ केवल देख लेती हैं और उसी से ये अंडा, अंडा क्या, हिरण्यगर्भ, ये सृष्टि एक अंडे के जैसा है ना, ब्रह्म ब्रह्मा ब्रह्मांड, ब्रह्मा जी का अंडा। लेकिन ब्रह्मा जी कुछ कर सकते हैं क्या? ब्रह्मा जी तो खुद ही ढूंढ रहे थे, कहाँ से आ गया मैं, मुझे किसने पैदा किया। ककार रूपी नहीं, वो जल है ना, जल के अंदर ढूंढ रहे हैं कौन है वो। जल ने ब्रह्मा जी का का पोषण किया, फिर ब्रह्मा जी को ज्ञान आया, हाँ मुझे तो कुछ बनाना है। फिर ब्रह्मा जी को इच्छा शक्ति आई, ब्रह्मा जी को क्रिया शक्ति आई, ब्रह्मा जी को महतत्व मिला, ब्रह्मा जी को सतोगुण रजोगुण तमोगुण मिला, ब्रह्मा जी को पंचतन मात्राएं मिली। ये सब जब मटेरियल मिला तब ब्रह्मा ने जा करके ये सृष्टि बनाया। ये सब आया कहाँ से? कहते हैं ईक्षण केवल देखने मात्र से माँ की शक्ति, क्रिया शक्ति, ज्ञान शक्ति, इच्छा शक्ति, माँ के देखने मात्र से, ई से इच्छा, ई से ईक्षण, देखने मात्र से अनेकों अनेकों कोटि सृष्टांड, अनेकों अनेकों सृष्टि के ब्रह्मांड बन जाते हैं केवल देखने मात्र से। तो ऐसी जो देवी है, ऐसी जो माता है, उनको नमस्कार है। कोटि ईश्वर वल्लभा की शिष्टांड कोटि ईश्वर वल्लभा, जो ईश्वर की वल्लभ हैं, जो भगवान शिव की वल्लभ हैं, भगवान शिव को बड़ी प्यारी है, ऐसी माँ को नमस्कार है। ईडिताय, ईडिता की जिनकी सब लोग स्तुति कर, करते हैं, जिनके ललिता त्रिशति पढ़ना स्तुति है, खड्गमाला स्तोत्र पढ़ना स्तुति है, lalitha sahasranama पढ़ना स्तुति है, कवच पढ़ना, अर्गला पढ़ना, अपराजिता स्तोत्र, श्री सुक्तम, नारायणी सुक्तम, रात्रि सुक्तम, अलग अलग माँ के जो जो स्तोत्र होते हैं उन स्तोत्रों से जिनकी स्तुति होती है उनको कहते हैं ईडिता। ऐसी जो देवी है उनको नमस्कार है। च ईश्वर अर्धांग, जो ईश्वर की अर्धांगिनी है उनको नमस्कार है। ईश्वर अर्धांग शरीरे शरीरेशाधि देवताय नमः, ईशाधि देवताय नमः। शिव की जो अर्धांग शरीर वो और जितने भी देवता हैं उनके अंदर जो शक्ति स्वरूप में बैठी हुई हैं उनकी जो ईश्वरी है उन देवी को हम नमस्कार करते हैं। अब श्लोक नंबर बारह। ईश्वर प्रेरण करी चेश तांडव साक्षिणी, ईश्वरोत्संग निलया चेती बाधा विनाशिनी। ईश्वर प्रेरण करी, जो ईश्वर को भी प्रेरणा करती है। जब कभी ईश्वर अकेले बैठे होते हैं कि हम तो अकेले हैं, एको हम बहुश्याम, चलो खेल खेलते हैं, प्रेरणा देती है खेल खेलने की। क्या खेल खेलना है? अनेकों अनेकों अंडे बनाएंगे ब्रह्मांड के, अनेकों जीव बनाएंगे, अपने प्रेम का विस्तार करेंगे, हम ही हर रूप में रहेंगे। आनंद की लहरी, सौंदर्य की लहरी, हम इससे पूरे विश्व को डुबा देंगे इसमें। करुणा की लहरी, प्रेम की लहरी, रूप की लहरी, उसका विस्तार करेंगे। ऐसी जो है ना ईश्वर को प्रेरणा देने वाली, ऐसी जो हमारी माँ ईश्वर प्रेरण करी, इनको नमस्कार है। ईश तांडव साक्षिणी। और जब कोई प्रलय होता है तो शिव भगवान तांडव करते हैं, उस तांडव में देवी देखती है, ठीक है अभी प्रलय हो गया, सब अंदर चले जाएंगे, फिर अगला बार फिर हम करेंगे प्रेरणा, फिर से शुरू हो जाएगा। तो ईश्वर प्रेरण करी, ईश्वर ईश्वर तांडव साक्षिणी। और ईश्वरोत्संग, और ईश्वर के साथ उत्संग मतलब उनके साथ रहती है, उनके साथ आनंद लेती है। तो सृष्टि बनाया, सृष्टि के बाद प्रलय हुआ, और प्रलय के बीच में आनंद पालन करती। तो ऐसी जो देवी है जो सबका पालन करती है, जो सब चीज़ का आनंद ले रही है, चिदानंद रूपिणी, परमानंद रूपिणी, ऐसी जो देवी है सभी के आत्मा में निवास करके जो शिव के साथ आनंद लेती है, ऐसी जो देवी है, ऐसी जो हमारी माता है, ईश्वरोत्संग निलया, ईश्वर के साथ रहने वाली, उन्हीं के गोदी में रहने वाली, ऐसी जो हमारी माँ है उनको हम नमस्कार करते हैं। च एति बाधा विनाशिनी, और जो हर प्रकार की बाधाओं को दूर करने वाली, जो कुछ भी दिखाई देता है उनको दूर करने वाली, उनको हम नमस्कार करते हैं।
अब आखिरी यहाँ तेरह, श्लोक नंबर तेरह, लेकिन श्लोक नंबर तेरह की एक ही लाइन में खाली ई तक है, बाकी के लाइन में लकार से शुरू हो जाएगा, तो अब हम लोग वहाँ वाला करते, केवल आधा करेंगे। ईहा श्लोक नंबर तेरह, ईहा विरहिता चेश शक्तिरीश इति शक्तिरीश स्मितानना लकार रूपा ललिता लक्ष्मीवाणी निषेवता। इहा विरह विरहिताय नमः, जिनके अंदर कोई इह इच्छाएं, ये चाहिए वो चाहिए, ऐसा नहीं है, जो इन इच्छाओं से ऊपर है, सदा तुष्टा संतुष्टा, ऐसी जो देवी है, ऐसी जो हमारी माँ है, उनको हम नमस्कार करते हैं। नित्य तृप्ता सदा तुष्टा संतुष्टा, ऐसी जो माँ है हमको नमस्कार करते हैं। और च ईश शक्ति, ईश की जो शक्ति है, भगवान शिव की जो शक्ति है, उनको नमस्कार करते हैं। ईश शक्ति ईश स्मितानना, कहते हैं कि वो ईशत स्मितानना, जिनकी मधुर मधुर मुस्कान, ईशत बहुत जेंटल, माधुर्य भरी, जो हमेशा आनंद में रहती हैं, तृप्त आत्मा है, ऐसी स्मितानना कि जिनका मुख आनंद यानी मुख, स्मित यानी मुस्कान, तो ऐसी स्मितानना मधुर मधुर मुस्कान युक्त ऐसी जो देवी हैं उनको हम नमस्कार करते हैं। तो इस प्रकार से तीसरा अक्षर ई के बीस नाम और बीस नामों के इतने इतने सुंदर सुंदर अर्थ, इसका हमने भी श्रवण किया। अब यहीं पर रोकते हैं वीडियो को। अगली बार उस पंचदशी के जो अगला अक्षर है ल, ल से कितने नाम हैं वो सारे प्रकट होंगे वो अगले वीडियो में। तब तक के लिए माता भगवती और हमारे गुरुजन सब पर कल्याण करें। मिलते हैं। जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय माँ।